बैक साइड में डबल टैप करके किसी भी क्यूआर को आप लोग स्कैन कर पाओगे। यूट्यूब के अंदर दो फिंगर को टैप करके यूट्यूब को स्कैन कर सकते हो और यहाँ से कोई भी टेक्स्ट या कोई भी इमेजेस को कॉपी कर सकते हो। किसी भी पिक्चर को कुछ इस तरीके से दोस्तों आप लोग पीएनजी बना सकते हो। इवन किसी भी पिक्चर को आप लोग शेयर भी कर सकते हो। साइड में बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएगा। कैसे हो आप लोग? आज इस वीडियो में realme 13 Pro का टॉप 40 प्लस अमेजिंग फीचर्स के बारे में बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद बहुत आसानी से आपके फोन को इस्तेमाल कर पाओगे। अगर आप YouTube में ज्यादा शॉर्ट्स देखते हो ना, स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन करने के लिए ऐसा करना पड़ता है, लेकिन कुछ इस तरीके से थंब को करके या जेस्चर्स को इनेबल कर लीजिए। उसके बाद किसी भी शॉर्ट्स को दोस्तों आप लोग कुछ इस तरीके से स्वाइप अप या स्वाइप डाउन कर सकते हो। इसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, एसिस्टिबिलिटी के अंदर आप लोगों को आना है। थोड़ा ही नीचे यहाँ पे स्मार्ट सेंसेसिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा, एयर जेस्चर्स को इनेबल कर लीजिए। सपोर्टेड ऐप के अंदर आके ये सारे एप्लीकेशन के अंदर आप लोग एयर जेस्चर्स को यूज कर सकते हो। अगर आप फिंगरप्रिंट सेंसर से फोन को ओपन करते हो, फिंगरप्रिंट सेंसर से फोन को ओपन करने के बाद भी आप टैप करके होल्ड करके रखिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन शॉर्टकट के हिसाब से आ जाएगा। इनमें से कोई भी एप्लीकेशन को तुरंत ही यूज कर सकते हो। इस फीचर्स को इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी के अंदर आना है। थोड़ा ही नीचे यहाँ पे आपको क्विक लॉन्च का ऑप्शन दिखाई देगा, इस फीचर्स को इनेबल कर लेना। एडिट के ऊपर टैप करके दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन है, बहुत सारे फंक्शन है, सारे के सारे फंक्शन या एप्लीकेशन को ऐड कर सकते हो। टिक कर देना, सेटअप हो जाएगा। यूट्यूब के अंदर अगर आप दो फिंगर को टैप करके होल्ड करके रखोगे ना, ऑटोमेटिकली स्कैन होगा दोस्तों, और यहाँ से ही दोस्तों किसी भी पिक्चर को आप शेयर भी कर सकते हो, इवन दोस्तों किसी भी टेक्स्ट को कॉपी भी कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट ये फीचर्स बंद रहता है। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर आ जाना है, एआई स्क्रीन रिकॉग्नाइजेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना है। यहाँ पे एक्टिवेशन जेस्चर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, मैं यहाँ पे दो फिंगर करके रखा हूँ, आप वन फिंगर प्रेस या थंब प्रेस कुछ भी आप लोग सेटअप कर सकते हो। अगर आप चाहो किसी भी पिक्चर को दोस्तों टैप करके कुछ साइड बार में लेकर आना, यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन खुल के आएगा, यहाँ से ही दोस्तों कोई भी एप्लीकेशन के अंदर किसी को भी शेयर कर सकते हो। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर आना है, यहाँ पे एआई स्मार्ट लूप का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना। मैनेज ऐप के अंदर आओगे, देखिए यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएगा। मैं चाहता हूँ अमेजन को ऐड करना तो अमेजन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। आप व्हाट्सएप या गूगल ड्राइव या कुछ भी आप लोग यहाँ पे सेट करके रख सकते हो और डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप करके दोस्तों किसी भी एप्लीकेशन के अंदर शेयर कर सकते हो। इतना ही नहीं दोस्तों, गैलरी के अंदर किसी भी पिक्चर के ऊपर अगर आप लोग टैप करके होल्ड करके रखोगे ना, पिक्चर ऑटोमेटिकली पीएनजी हो जाएगा और इसको भी सेम तरीके से दोस्तों किसी को शेयर कर सकते हो। कोई भी पिक्चर खींचने के बाद अगर आपको लगता है पिक्चर का क्वालिटी उतना अच्छा आया नहीं है तो सबसे पहले पिक्चर को ओपन कर लीजिए, एडिट के ऊपर टैप करना और यहाँ पे एआई अल्ट्रा क्लियरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप करना। कुछ टाइम लेगा दोस्तों, उसके बाद एआई ऑटोमेटिकली पिक्चर को एनालाइज करेगा और क्वालिटी को इंक्रीज कर देगा। थोड़ा टाइम लग सकता है, इंटरनेट स्पीड के ऊपर ये डिपेंड करता है। और आपको दोस्तों एक अच्छा क्वालिटी का पिक्चर प्रोड्यूस करके भी ये फोन देता है। यहाँ पे टैप करके कंपेयर करके देख सकते हो दोस्तों कहाँ पे इंप्रूवमेंट हुआ है। अगर आप चाहते हो पिक्चर के अंदर किसी भी चीज को हटाना या इरेज करना इस फोन में बहुत इजी है। पिक्चर के अंदर यहाँ पे एडिट के ऊपर टैप करोगे, यहाँ पे एआई इरेजर का ऑप्शन दिखाई देगा। जिस भी चीज को आप हटाना चाहते हो उसके ऊपर छोटा सा एक ड्रॉ कर दीजिए दोस्तों। एआई के जरिए ऑटोमेटिकली दोस्तों क्या करेगा, उस ऑब्जेक्ट को हटा देगा और उस ऑब्जेक्ट के जगह में एक अच्छा दोस्तों क्वालिटी सिमिलर पिक्चर दोस्तों ले आके बैठा देगा। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से इरेज किया है, आपको पता ही नहीं चलेगा कि पिक्चर से कोई भी चीज को इरेज किया गया है। होम स्क्रीन में दोस्तों एक साइड बार मिलता है, यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट या बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएगा। एडिट के ऊपर टैप करोगे, यहाँ से दोस्तों बहुत सारे शॉर्टकट को आप लोग ऐड कर सकते हो। इवन दोस्तों बहुत सारे एप्लीकेशन को भी ऐड कर पाओगे। अगर आप किसी भी वेबसाइट के अंदर जाके किसी भी चीज को पढ़ रहे हो और आपको लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा है, आप चाहते हो ट्रांसलेट करना, वो भी पॉसिबल है। सबसे पहले पेज के अंदर आ जाइए और साइड बार के अंदर आइए, यहाँ पे स्क्रीन ट्रांसलेट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप करना दोस्तों। ऑटोमेटिकली ये फोन जो लिखा होगा ना उसको ट्रांसलेट कर देगा, जिस भी लैंग्वेज में आप चाहते हो। इंग्लिश था अभी हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया है, आप चाहो तो अलग अलग लैंग्वेज में भी ट्रांसलेट कर सकते हो। देखिए अगर आप किसी भी इमेजेस के बारे में तुरंत ही सर्च करके जानना चाहते हो तो वो इमेज को स्क्रीन में लेकर आइए, चाहे गैलरी में हो या किसी भी ब्राउजर में जाके आप लेकर आइए। साइड बार को एक्टिव कीजिए, यहाँ पे स्क्रीन ट्रांसलेट के ऊपर टैप कीजिए और यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा। सर्च के अंदर आओगे, जो भी प्रोडक्ट के बारे में आप सर्च करना चाहते हो यहाँ पे ड्रॉ कर लीजिएगा और ये फोन दोस्तों ऑटोमेटिकली बता देगा प्रोडक्ट क्या है, कहाँ पे मिलता है, प्राइस क्या है, नेम क्या है, हर एक चीजों के बारे में दोस्तों बता देगा। देखिए अगर आप इस फोन में ज्यादा बीजीएमआई वगैरह खेलते हो ना तो परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो। इसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर आप लोगों को आना है, थोड़ा ही नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एआई बूस्ट, इसको ऑन करना है। इसको ऑन करोगे गेमिंग परफॉर्मेंस और भी बूस्ट हो जाएगा। यहाँ पे गेमिंग बूस्ट को इनेबल कर देना। मैं लॉक स्क्रीन में ना वो ड्रॉ कर देता हूँ, देखिए कुछ ही टाइम में यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा। ये शॉर्टकट को भी आप लोग इजीली सेटअप कर सकते हो। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर आना है, यहाँ पे जेस्चर्स एंड मोशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके अंदर आप लोगों को आ जाना है। स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स के अंदर आना है, देखिए ओ लिखोगे कैमरा ओपन हो जाएगा लॉक स्क्रीन में, वी लिखोगे टॉर्च लाइट ओपन हो जाएगा। कुछ एम ड्रॉ करोगे यहाँ पे दोस्तों आके आप कोई भी एप्लीकेशन को सेटअप कर लीजिए, जो भी एप्लीकेशन को सेटअप करोगे एम ड्रॉ करने से वही एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। इस फोन में बहुत सारे लाइव वॉलपेपर आया है न्यू न्यू, उसको इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, वॉलपेपर के अंदर आइए, यहाँ पे लाइव वॉलपेपर का ऑप्शन दिखाई देगा दोस्तों। बहुत सारे वॉलपेपर है, इनमें से कोई भी लाइव वॉलपेपर को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो, थोड़ा सा स्मूथ, थोड़ा सा अच्छा लगता है। इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। सेटिंग के अंदर आ जाना है, वॉलपेपर स्टाइल के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल करना। नीचे में तरह तरीके का शेप दिया है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए, किसी को भी सेटअप कर सकते हो। जब भी कोई भी नोटिफिकेशन या इनकमिंग कॉल आता है साइड से लाइट ब्लिंक करना शुरू करता है। उसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर वॉलपेपर स्टाइल के अंदर एज लाइटिंग के अंदर आना है और इसको इनेबल करना है अलग अलग कलर के जरिए। इनकमिंग नोटिफिकेशन या कॉलिंग के टाइम में वो आपको एज लाइटिंग दिखाई देगा। इतना ही नहीं दोस्तों, इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, फिंगरप्रिंट सेंसर का जो आइकन है ना उसको आप लोग चेंज कर पाओगे। सेटिंग के अंदर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। बहुत सारे एनिमेशन देखने को मिलता है, इनमें से कोई भी एनिमेशन को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। किसी भी एप्लीकेशन को पासवर्ड या फिंगरप्रिंट के जरिए लॉक कर पाओगे। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, सिक्योरिटी प्राइवेसी के अंदर सबसे नीचे ऐप लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा, ऐप लॉक को इनेबल कर लेना। सेटिंग के अंदर आके कोई भी पासवर्ड आप लोग सिलेक्ट कर लीजिए। जो भी एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हो इनेबल कर देना। फिंगरप्रिंट को भी यूज कर सकते हो। लॉक के अंदर आके वो सारे एप्लीकेशन को देख पाओगे। इवन दोस्तों अगर मैं आपको चेक करवाऊं तो यहाँ पे देखिए जब तक मैं पासवर्ड या फिंगरप्रिंट नहीं दूंगा एप्लीकेशन ओपन नहीं होगा। कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करके ना हम लोग कुछ इस तरीके से छोड़ देते हैं। रिसेंट मेनू के अंदर आने के बाद एप्लीकेशन के अंदर कौन सा चीज यूज कर रहे थे सब कुछ शो होता है, लेकिन इसको हाइड करने के लिए यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करोगे, हाइड कंटेंट के ऊपर टैप करोगे, एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। जब तक आप लोग पासवर्ड वगैरह नहीं डालोगे, अगर आप लोग पासवर्ड लगा के रखे हो तो एप्लीकेशन ओपन ही नहीं होगा। कोई भी एप्लीकेशन को हाइड भी कर सकते हो, उसके लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है। सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे हाइड ऐप का ऑप्शन दिखाई देगा, पासवर्ड डालिए। उसके बाद जो भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो उसको इनेबल कीजिए। सेट now के ऊपर टैप करके एक एक्सेस कोड डाल दीजिए। मैं यहाँ पे एक्सेस कोड डाल के टिक कर देता हूँ। हिडन एप्लीकेशन हिडन फोल्डर के अंदर आके सारे के सारे तो देख सकते हो, लेकिन तुरंत तुरंत अगर आप लोग कोई भी हिडन एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हो उसके लिए डायलर के अंदर आप लोगों को आ जाना है। यहाँ पे आपको जो पासकोड आपने सिलेक्ट किया था वो पासकोड यहाँ पे डाल दीजिए, हिडन एप्लीकेशन खुल के आ जाएगा। यहाँ से हिडन एप्लीकेशन आराम से आप लोग यूज कर पाओगे। कोई भी एप्लीकेशन को डुअल ऐप में कन्वर्ट करने के लिए सेटिंग के अंदर आ जाना है। यहाँ पे एप्स के अंदर आना है, ऐप क्लोन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन को दोस्तों डुअल ऐप में कन्वर्ट कर सकते हो, ज्यादा करके जो सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन है। अगर आप इस फोन को लॉन्ग टाइम तक यूज करना चाहते हो ना तो स्मार्ट तरीके से चार्ज करोगे, बैटरी लंबा टाइम तक चलेगा। सेटिंग के अंदर आना है, बैटरी के अंदर आना है, यहाँ पे स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इनेबल कर देना। देखिए जीरो से 80% फास्ट चार्ज होगा, लेकिन 80 से 100% बहुत स्लो चार्ज होगा, ताकि आपके बैटरी में इफेक्ट ना पड़े। साथ ही में चार्जिंग लिमिट को इनेबल कर दोगे, 80% होने के बाद ऑटोमेटिकली चार्ज बंद हो जाएगा, चार्ज नहीं होगा अगर आप चार्जिंग लिमिट को इनेबल करके रखते हो तो। गैलरी के अंदर ना किसी भी पिक्चर को हाइड करने के लिए थ्री डॉट के ऊपर टैप करके सेट एज प्राइवेट के ऊपर टैप कर देना, पिक्चर हाइड हो जाएगा। अभी हाइड पिक्चर चेक करने के लिए सेटिंग के अंदर यहाँ पे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर सबसे नीचे यहाँ पे प्राइवेट सेव का ऑप्शन दिखाई देगा, पासवर्ड डालिए दोस्तों। यहाँ पे इमेजेस के अंदर आओगे तो हिडन पिक्चर यहाँ पे ही दिखाई देगा। इवन सर पिक्चर नहीं दोस्तों, कोई भी picture, video, audio, documents, other files कुछ भी दोस्तों आप लोग हाइड कर सकते हो। इस फोन में दोस्तों गेमिंग मोड देखने को मिलता है। देखिए जो भी गेम आप खेलते हो ना उसको इनेबल कर लीजिए, साइड से एक बार ऑन हो जाता है, इसको ऑन कर लीजिए। अभी देखिए यहाँ पे आप लोगों को बहुत कुछ दिखाई देगा। यहाँ से डायरेक्टली स्क्रीन रिकॉर्डिंग को इनेबल कर सकते हो, वॉइस को चेंज करके गेम के अंदर किसी से भी बात करना हो तो वॉइस को चेंज कर सकते हो। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे सिस्टम स्टेटस के ऊपर टैप करोगे तो ऊपर में दिखाई देगा कितना एफपीएस वगैरह दे रहा है, सब कुछ क्लियरली यहाँ पे ही दिखाई देता है। बहुत सारे एप्लीकेशन से बहुत सारे नोटिफिकेशन या मैसेज वगैरह आता है, कई बार हम लोग रिप्लाई नहीं दे पाते हैं, लेकिन एआई के जरिए आपको सजेस्ट करेगा कि इस मैसेज का ए रिप्लाई हो सकता है। इसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, नोटिफिकेशन के अंदर आना है, थोड़ा ही नीचे यहाँ पे आपको मोर सेटिंग के अंदर आ जाना है और यहाँ पे आपको दिखाई देगा इनहेंस्ड नोटिफिकेशन, इसको इनेबल कर दीजिए। इस फोन में स्मार्ट हाइडिंग नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी मिलता है। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, फिर से नोटिफिकेशन के अंदर आना है, मोर सेटिंग के अंदर यहाँ पे आपको स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर लेना। बेसिकली जो सारे एप्लीकेशन को हाइड करके रखे हो ना, उसका जब नोटिफिकेशन आएगा, अगर फोन के सामने आप बैठे हो तभी दोस्तों हाइड नोटिफिकेशन दिखाई देगा, वरना दोस्तों टोटली हाइड होकर नोटिफिकेशन आएगा। इसके लिए फेस अनलॉक को सेटअप करना जरूरी है, तो फेस अनलॉक को सेट करके जरूर रखना। इस फोन में किसी भी स्पेसिफिक एप्लीकेशन के लिए अलग से साउंड को कंट्रोल कर पाओगे। मैं आपको दिखा देता हूँ। सेटिंग के अंदर साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आना है, ऐप स्पेसिफिक वॉल्यूम के अंदर आना है, इसको इनेबल करना है। यूट्यूब के अंदर मैं वॉल्यूम को अप कर रहा हूँ और नीचे में एक ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर टैप करूंगा। देखिए मीडिया जो साउंड है उसको मैं हाई कर सकता हूँ, लेकिन जो यूट्यूब का साउंड है उसको मैं कम या ज्यादा कर सकता हूँ। तो कुछ इस तरीके से अलग अलग एप्लीकेशन के लिए साउंड को कंट्रोल कर पाओगे। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में जो टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है ना, टॉर्च के ब्राइटनेस को आप कंट्रोल कर पाओगे। उसके लिए टॉर्च के बगल में एरो का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप करोगे। देखिए ब्राइटनेस को आप लोग ज्यादा या कम यहाँ से ही दोस्तों कर पाओगे। बैक साइड में जो फ्लैश लाइट है ना उसको ज्यादा या कम कुछ इस तरीके से दोस्तों आप लोग कर सकते हो। देखिए किसी भी क्यूआर है और इस फोन में बैक साइड में डबल टैप करके ना किसी भी क्यूआर को स्कैन कर सकते हो। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, एक्सेसिबिलिटी के अंदर आना है, यहाँ पे स्मार्ट सेंसिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, डबल टैप टू स्कैन, इसको इनेबल कर लीजिए। बैक साइड में डबल टैप करके किसी भी क्यूआर को आप स्कैन कर सकते हो। ज्यादा करके जो पेमेंट एप्लीकेशन है ना उसको स्कैन करके पेमेंट कर पाओगे। जब आप लोग न्यू फोन खरीदते हो, बैटरी परसेंटेज या इंटरनेट स्पीड मीटर ऑन नहीं होता है, उसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, स्टेटस बार के अंदर आना है, स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे आ जाना है, रियल टाइम नेटवर्क स्पीड इसको इनेबल करना है और यहाँ पे बैटरी जो स्टाइल है ना उसको आप लोग वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल कर सकते हो। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे बैटरी परसेंटेज को आउटसाइड या इनसाइड कुछ भी दोस्तों आप लोग रख सकते हो। ये था दोस्तों realme 13 Pro का टॉप 40 प्लस अमेजिंग फीचर्स। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।